हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, learning platform visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, समकालीन और आधुनिक कलाकारों पर प्रश्नोत्तर का जो सीरीज चल रही है, ये है उसका पांचवा भाग। अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपकी कला परीक्षा में काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो आपको इसमें मिल जाएंगे। आइए देखते हैं पांचवी सीरीज़ के क्वेश्चंस और कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं, आप कमेंट करके बताइएगा। तो पहले मैं क्वेश्चंस पढ़ूंगी, सारे ट्वेंटी क्वेश्चंस, फिर उसके आंसर हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर एटी वन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने आयु के किस वर्ष में चित्रकला प्रारंभ की? ऑप्शन है sixty seven, seventy four, fifty eight या sixty two. Question number eighty two है, रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रदर्शनी नाइनटीन थर्टी में कहाँ आयोजित हुई? मुंबई, पेरिस, लंदन या New York. Question number eighty three है, अमृता शेरगिल का समयकाल क्या था? Nineteen hundred one to nineteen fifty, eighteen ninety seven to nineteen thirty six, nineteen thirteen to nineteen forty one, nineteen thirteen to nineteen forty five. Question number four है, वधू का श्रृंगार ब्रह्मचारी किस कलाकार की कृति है? ऑप्शन है शैलेंद्रनाथ डे, अमृता शेरगिल, क्षितींद्रनाथ या अवनींद्रनाथ। क्वेश्चन नंबर 85 है, किस कलाकार ने अपने जीवन के अंतिम 25 वर्ष हिमालय क्षेत्र में व्यतीत किए? ऑप्शन है शारदाचरण उकील, मृणालिनी मुखर्जी, गगनेंद्रनाथ या निकोलस रोरिक। क्वेश्चन 86 है, किस कलाकार के चित्रों की तुलना अभिव्यंजनावादी कलाकार नोल्डे व होल्डर से की जाती है? निकोलस रोरिक, रथिन मित्रा, क्षितींद्रनाथ या अवनींद्रनाथ। क्वेश्चन नंबर 87 है, किस कलाकार के चित्रों की प्रदर्शनी श्वेतांबरी शीर्षक से प्रदर्शित हुई? शारदाचरण उकील, एम एफ हुसैन, गगनेंद्रनाथ या बीरेश्वर सेन। क्वेश्चन नंबर एटी है, एटी एट है, किस कलाकार की मृत्यु वर्ष 2020 में कोयम्बटूर में हुई? ऑप्शन है अकबर पदमसी, सतीश गुजराल, के जी सुब्रमण्यम या प्रफुल्ल मोहंती। क्वेश्चन नंबर 89 है, दर्पण बिंब यानी कि मिरर इमेज 1994 ये किस कलाकार की कृति है? शारदाचरण उकील, मृणालिनी मुखर्जी, गगनेंद्रनाथ या अकबर पदमसी। क्वेश्चन नंबर 90 है, किस कलाकार का जन्म 1948 में गाजियाबाद में हुआ? भारती खेर, हिम्मत शाह, लतिका कट या अर्पिता सिंह। क्वेश्चन 91 है, किस कलाकार ने जामिया मिलिया इस्लामिया और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया है? ऑप्शन है भारती खेर, लतिका कट, नलिनी मलानी या अर्पिता सिंह। क्वेश्चन 92 है, कलाकार सी एस पटनायक किस क्षेत्र में विख्यात हुए?
ऑप्शन है चित्रकला, मूर्तिकला, पोट्री या स्थापत्य कला। क्वेश्चन नंबर 93 है, पीएन काचरू ने किस वर्ष प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट एसोसिएशन की स्थापना की? 1948, 1950, 1939, 1955। क्वेश्चन 94 है, गुलाम रसूल संतोष को किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ था? 1970, 1959, 1977 या 1982? क्वेश्चन नंबर 95 है, गंध या अर्थ किस कलाकार का है? ये चित्र है। ऑप्शन है रविंद्रनाथ, जगदीश स्वामीनाथन, जी आर संतोष या सतीश गुजराल। क्वेश्चन नंबर 96 है, किस कलाकार द्वारा निर्मित पंडित नेहरू की आदमकद प्रतिमा जवाहर भवन नई दिल्ली में स्थापित है? ऑप्शन है लतिका कट, के वेंकटप्पा, धनराज भगत या हिम्मत शाह। क्वेश्चन 97 है, लतिका कट्ट द्वारा निर्मित मूर्ति शिल्प जयराम पटेल ईटिंग पेन कहाँ संग्रहित है? ऑप्शन है एनजीएमए, विक्टोरिया संग्रहालय, शांति निकेतन या हैदराबाद संग्रहालय। क्वेश्चन नंबर 98 है, निम्नलिखित में से कौन सा नवतांत्रिक कलाकार है? सतीश गुजराल, वीरेन डे, पीटी रेड्डी या यह सभी? क्वेश्चन 99 है, 1979 में केजी सुब्रमण्यम द्वारा निर्मित कृति गर्ल विद ए कैट ये किसका माध्यम क्या है? कांच और acrylic sheet, oil on canvas, copper बांस या सीमेंट और टाइल्स। और क्वेश्चन नंबर 100 है, एच जी श्रीखंडे का पूरा नाम क्या है? शांताराम गंगा श्रीखंडे, सदाशिव गंगाधर श्रीखंडे, स्वरूप गोपाल श्रीखंडे या सदाशिव गोपाल श्रीखंडे। तो दोस्तों ये थे 20 प्रश्न। अब आइए इनके आंसर देखते हैं। तो क्वेश्चन 81 था कि रविंद्रनाथ टैगोर ने किस आयु में चित्रकला प्रारंभ की? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए 67। 67 वर्ष की आयु में उन्होंने चित्रकला प्रारंभ की और 1861 टू 1941 इनका टाइम पीरियड था। क्वेश्चन 82 है, रविंद्रनाथ टैगोर के चित्रों की प्रदर्शनी 1930 में कहाँ हुई? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी पेरिस में। इनके चित्रों की 1930 में प्रदर्शनी जो हुई पेरिस की हुई गैलरी में, जिसका नाम था गैलरी पिगाल। और 1946 में यूनेस्को द्वारा आयोजित प्रदर्शनी में इनके चार चित्र सम्मिलित किए गए थे। क्वेश्चन नंबर 83 है, अमृता शेरगिल का समयकाल क्या था? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी 1913 से 1941। और इनके जो प्रसिद्ध चित्र हैं भारतीय माँ, बाल वधु, पहाड़ी स्त्रियाँ, ये कुछ इनके प्रसिद्ध चित्र हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं।
क्वेश्चन 84 है, वधु का श्रृंगार ब्रह्मचारी किस कलाकार की कृति है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, अमृता शेरगिल की कृतियाँ हैं। वधु का श्रृंगार, ब्रह्मचारी, फल बेचने वाले। और 1932 में इनके चित्र जो थे वह ग्रांड सेलो में प्रदर्शित हुए थे। तो आंसर है यहाँ पर Amrita Shergill, option B. Question पिचासी है, किस कलाकार ने अपने जीवन के अंतिम 25 वर्ष हिमालय क्षेत्र में व्यतीत किए? तो ये कलाकार थे निकोलस रोरिक। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन डी। इनके रशियन कलाकार थे। इनका टाइम पीरियड था 1874। इनका जन्म हुआ था 1874 में और 1947 इनकी डेथ हुई। रशियन आर्टिस्ट थे और जीवन के अंतिम 25 वर्ष इन्होंने हिमालय के चित्रण में और हिमालय में व्यतीत किए और हिमालय को उन्होंने अपना हिमाचल प्रदेश में अपना निवास स्थान बनाया। क्वेश्चन 86 है, किस कलाकार के चित्रों की तुलना अभिव्यंजनावादी कलाकार नोल्डे व होडलर से की जाती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, निकोलस रोरिक। इनके चित्रों की तुलना की जाती है नोल्डे और होडलर, ये थे स्विट्जरलैंड के कलाकार जो पहाड़ी दृश्यों पर चित्र बनाते थे। और इनके जो कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं वो कहे कल्कि अवतार, ऋषि चरक, पवित्र झरना, सागर पार के मेहमान, इस तरह के इनके निकोलस रोरिक के कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं। क्वेश्चन 87 है, किस कलाकार के चित्रों की प्रदर्शनी श्वेतांबर शीर्षक से प्रदर्शित हुई? तो इसका आंसर है option B, M F Husain. M F Husain की प्रदर्शनी थी श्वेतांबर शीर्षक से, जो जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, किस कलाकार की मृत्यु वर्ष 2020 में कोयम्बटूर में हुई? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, अकबर पदमसी। वो अकबर पदमसी जी पर मैंने पूरा कला यात्रा का और प्रश्नोत्तर का वीडियो बनाया है। डिटेल जानने के लिए आप वो वीडियो जरूर देखें, जिससे काफ़ी आपको महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। और जे जे से इन्होंने पढ़ाई की थी। नेक्स्ट है 89, दर्पण बिंब यानी कि मिरर इमेज उन्नीस सौ चौरानवे, ये किस कलाकार की कृति है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, अकबर पदमसी। ये अकबर पदमसी की कृति है मिरर इमेज, जो उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने बनाई थी और इनका टाइम पीरियड था 1928 से वर्ष 2020। जैसा भी मैंने बताया, कोयम्बटूर में इनकी मृत्यु हुई और 1928 में मुंबई में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर 90 है, किस कलाकार का जन्म 1948 में गाजियाबाद में हुआ? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, लतिका कट्ट जी का जन्म हुआ था 1948 में गाजियाबाद में। और लतिका कट्ट जी पर भी मैंने कला यात्रा का और प्रश्नोत्तर का वीडियो बनाया है, वो आप जरूर देख लें, काफ़ी डिटेल में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और लतिका कट्ट जी का जो इन्होंने पढ़ाई की थी वो बी एच यू से की थी, बी एफ ए, और एमएस यूनिवर्सिटी बड़ौदा से इन्होंने एमए किया था और उन्नीस सौ इक्यानवे में स्लेड स्कूल ऑफ लंदन भी गई थी। क्वेश्चन नंबर 91 है, किस कलाकार ने जामिया मिलिया इस्लामिया और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में अध्यापन कार्य किया? तो इन दोनों जगहों पर अध्यापन कार्य किया था लतिका कट्ट जी ने, जो भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं। आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन 92 है, कलाकार सी एस पटनायक किस क्षेत्र में विख्यात हुए? तो कलाकार सी एस पटनायक, इनका पूरा नाम है चौधरी सत्यनारायण पटनायक और इनका जन्म हुआ था 1925 आंध्र प्रदेश के काकुलम में और इनके थे मूर्तिकार। आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी, ये मूर्तिकार थे, आंध्र प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर 93 है, पी एन काचरू ने किस वर्ष प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट एसोसिएशन की स्थापना की? तो पी एन काचरू जी ने स्थापना की थी 1948 में। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए, 1948 में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट एसोसिएशन ग्रुप की स्थापना की थी और 49 में इसकी पहली प्रदर्शनी हुई थी श्रीनगर में और गुलाम रसूल संतोष, जी आर संतोष इसके सदस्य रहे थे। क्वेश्चन नंबर 94 है, गुलाम रसूल संतोष को किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो इनको पद्मश्री पुरस्कार मिला था 1977 में, 1977 में। आंसर है ऑप्शन सी। और इनका टाइम पीरियड था उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ संतानवे। 1929 में इनका जन्म हुआ था श्रीनगर में और 1997 में इनकी मृत्यु हुई थी नई दिल्ली में। और एन एस बेंद्रे इनके गुरु रहे थे बड़ौदा में जब भी इन्होंने अध्ययन किया था। क्वेश्चन नंबर 95 है, गंध या अर्थ किस कलाकार का है? ये चित्र है गंध या अर्थ और इसके रचयिता हैं option C G R Santosh. G R Santosh ने चित्र बनाया है गंध या अर्थ कैनवस पर एक्रिलिक में, एक्रिलिक माध्यम का चित्र है, कैनवस पर बनाया है। इनका एक चित्र और है रूप, ये भी एक्रिलिक माध्यम में बना है कैनवस पर। क्वेश्चन 96 है, किस कलाकार द्वारा निर्मित पंडित नेहरू की आदमकद प्रतिमा जवाहर भवन नई दिल्ली में स्थापित है? तो ये प्रतिमा बनाई है लतिका कट्ट जी ने। आंसर है ऑप्शन ए। आदमकद प्रतिमा है, ये ब्रॉन्ज की बनी है और ये जवाहर भवन नई दिल्ली में सुरक्षित है, स्थापित है। क्वेश्चन 97 है, लतिका कट्ट द्वारा निर्मित मूर्ति शिल्प जयराम पटेल ईटिंग पेन कहाँ संग्रहित है? तो जयराम पटेल ईटिंग पेन ये जो मूर्ति शिल्प है ये है National Gallery of Modern Art New Delhi में संग्रहित। आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए। और इनके कुछ प्रसिद्ध श्रृंखला है रूट्स, ये कांस्य में 2005 में बनाई है। और एगोनी जो 1958 में इन्होंने फाइबर में बनाई है, ये भी एनजीएम में यानी National Gallery of Modern Art New Delhi में संग्रहित है।
क्वेश्चन 98 है, निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन नवतांत्रिक कलाकार है? तो नवतांत्रिक कलाकार जो हैं इसमें ये सभी हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। जब नवतांत्रिक कलाकारों के नाम बताती हूँ मैं आपके, देखिए Satish Gujral, K C S Panikkar ji, P T Reddy, Jagdish Swaminathan, Viren Dey, Prafulla Mohanty, Om Prakash, Dhanraj Bhagat, Prabhakar Barwe, Laxman Pai, Vimaldas Gupta. ये कुछ कलाकार हैं जिनको नवतांत्रिक कलाकार के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन 99 है, 1979 में के जी सुब्रमण्यम द्वारा निर्मित कृति गर्ल विद कैट का माध्यम क्या है? तो 1979 में ये बनाई है कृति सुब्रमण्यम जी ने और इसका माध्यम है कांच और एक्रिलिक शीट। आंसर है ऑप्शन ए, कांच और एक्रिलिक शीट इसका माध्यम है। और सुब्रमण्यम जी पर भी मैंने कला यात्रा का और प्रश्नोत्तर का वीडियो बनाया है, जरूर देख लें। और इन्होंने बच्चों के लिए इलस्ट्रेशन किया है और किताबें भी लिखी हैं। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, एस जी श्रीखंडे का पूरा नाम है। तो S G Khande, S G Shrikhande, Sadashiv Gangadhar Rao Shrikhande. Answer है यहाँ पर ऑप्शन बी, सदाशिव गंगाधर राव, और आएगा यहाँ पर गंगाधर राव श्रीखंडे। ये उनका पूरा नाम था। इनका जन्म हुआ था 1934 दमोह में और 2001 में इनकी मृत्यु हुई। और ये भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। और इनके कुछ मूर्ति शिल्प है, बनारस मूर्ति शिल्प जो मेटल में इन्होंने बनाया है, इसमें प्रतीकात्मक शिव का इन्होंने अंकन किया है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प है। तो दोस्तों ये थे ट्वेंटी क्वेश्चंस और भारतीय समकालीन और आधुनिक कलाकारों पर। इस तरह से हंड्रेड क्वेश्चंस हो गए हैं पांच पार्ट में। और आपने पिछले पार्ट नहीं देखे हो तो ज़रूर देखें और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर शॉर्ट्स ज़रूर देखें। आपको दो फोल्डर मिल जाएंगे शॉर्ट्स के। शॉर्ट्स में आपका टाइम बचेगा और आपका क्विक रिवीजन भी हो जाएगा। और आपको ये वीडियो कैसे लगते हैं आप कमेंट करके बताइएगा। गुड लक, जय हिंद।